नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Vedic Drishti पर। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभू। दोस्तों 14 अगस्त 2023 सावन महीने के छठे सोमवार के दिन करें एक लोटा जल और 108 चावल के दाने वाला महा उपाय। जीवन के हर कष्ट से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ति। भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बन जाओगे आप करोड़पति, खुशियों से भर जाएगा आपका घर। दोस्तों 14 अगस्त 2023 को सावन महीने का छठा सोमवार का दिन है। इस दिन करोड़ों की संख्या में लोग भगवान शिवजी के लिए व्रत रखेंगे। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सावन महीने की अधिक मास की शिवरात्रि भी 14 अगस्त 2023 के ही दिन है। इस दिन अगर आप कोई भी उपाय पूजा पाठ करेंगे तो उसका आपको पलट करके करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। दूसरी तरफ हिंदू पंचांग के अनुसार अगर कोई भी व्यक्ति इस दिन भगवान शिवजी के लिए व्रत रखेगा तो न केवल उसको सावन के सोमवार के व्रत का पुण्य मिलेगा, बल्कि उसको अधिक मास की शिवरात्रि के व्रत का भी पुण्य एक साथ मिलेगा। दोस्तों सावन का महीना हमारे हिंदू धर्म का सबसे पवित्र महीना होता है और जो भी व्यक्ति इस महीने भगवान शिवजी को सच्चे दिल से पुकारता है, भगवान भोलेनाथ उस व्यक्ति की हर मनोकामना को पूरा कर देते हैं और उस व्यक्ति के जीवन के हर कष्ट को नष्ट कर देते हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप पे और आपके परिवार सदैव बना रहे तो कमेंट बॉक्स में जाइए और तुरंत लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। और अगर आप भगवान शिव जी के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आप अपने जीवन में गरीबी, परेशानी, कष्ट, समस्याओं की वजह से बहुत परेशान है, आपके जीवन में आना बंद हो गया है, आपका व्यापार चौपट हो चुका है, आपको किसी ऐसी बीमारी ने पकड़ लिया है जिसका आप इलाज करा करा के थक चुके हैं लेकिन आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा है, तो दोस्तों आप सिर्फ सावन के छठे सोमवार के दिन, जिस दिन अधिक मास की शिवरात्रि भी पड़ रही है, इस दिन प्राचीन काल के समय के 108 चावल के दाने और एक लोटे जल वाला महा उपाय कर लीजिए और इतना उपाय करने भर से ही आपको भगवान शिवजी का आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट और समस्याओं से आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपकी कैसी भी मनोकामना हो, मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे और यकीन मानिए दोस्तों आपके जीवन में फिर आपको सफल होने से कोई नहीं रोक पाएगा। दोस्तों सावन का पवित्र महीना भगवान भोलेनाथ को बहुत ही प्रिय होता है। हमारे वेद पुराण में साफ साफ लिखा हुआ है कि सावन के पवित्र महीने में भगवान भोलेनाथ बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। और आपने देखा भी होगा, जब भी सावन का सोमवार का दिन आता है उस दिन लाखों की करोड़ों की संख्या में भारतीय नहीं बल्कि विदेशों में भी लोग भगवान भोलेनाथ के लिए व्रत रखते हैं। दोस्तों, इस बार 14 अगस्त 2023 को सावन महीने का छठा सोमवार का दिन है और इसी दिन अधिक मास की शिवरात्रि भी पड़ रही है। और इस दिन अगर आप शिवपुराण के अनुसार 108 चावल के दाने और एक लोटे जल वाला प्राचीन काल के समय का वो उपाय कर लेते हैं जो आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, यकीन मानिए दोस्तों, महादेव जी के आशीर्वाद से न केवल आपके जीवन में आप एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव देखेंगे बल्कि आपके जीवन में फिर आपको आगे जाने से कोई नहीं रोक पाएगा। और एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर महादेव जी किसी भी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दे तो उस व्यक्ति का साक्षात्कार लाके कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि महादेव जी की कृपा सदैव आपके और आपके परिवार पर बने रहे, महादेव जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, महादेव जी की कृपा से आपके जीवन में कभी भी आपको कष्टों का सामना ना करना पड़े, तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाइए और तुरंत लिख दीजिए ओम नमः शिवाय हर हर महादेव। और अभी तक अपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि सावन के सोमवार के दिन की जो शिवरात्रि पड़ रही है, इसका शुभ मुहूर्त दोपहर 12:42 से शुरू होगा और इसका समापन रात्रि 11:52 पर होगा। और इसी दौरान आपको प्राचीन काल के समय के एक लोटे जल और 108 चावल के दाने का वह उपाय करना है जो में लिखा हुआ है। और यह उपाय अगर आपने विधि विधान से सही मुहूर्त पर कर लिया तो मान के जरिए भगवान भोलेनाथ की कृपा न केवल आपको बल्कि आपके पूरे परिवार को मिलेगी और आपके जीवन में आप खुद देखेंगे कैसे धन की वर्षा होगी, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी और आपके घर के प्रत्येक सदस्य अपने जीवन में बहुत ही आगे जाएंगे, बहुत ही कामयाब होंगे। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक न केवल अपने लिए बल्कि अपने पूरे परिवार के भले के लिए देखेगा। हर उपाय को कहीं पर लिख लीजिए, किस पर कौन सा उपाय करना है इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा, क्योंकि अधिक मास की शिवरात्रि और सावन का सोमवार एक साथ मिलकर के लग रहा है और ये अपने आप में बहुत ही अद्भुत संयोग है। और अभी तक हमने वीडियो लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है घर की बरकत का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, आपके घर के प्रत्येक सदस्य जीवन में जिस कार्य को शुरू करे उस कार्य में उनको सफलता प्राप्त हो, तो ये महा उपाय कीजिए जो आपको हम बता रहे। और ये उपाय करने के बाद अवश्य ही महादेव जी की कृपा से आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नति भी होगी। देखिए 14 अगस्त 2023 को आपको पहले तो व्रत रखना होगा। व्रत रख लीजिए और दोपहर 12:42 के बाद कभी भी नहाए धोए। नहाने धोने के बाद एक लोटा गंगाजल ले लीजिएगा। देखिए गंगाजल मार्केट में 20-25 रुपए का बड़े आराम से मिल जाएगा। एक लोटा गंगाजल ले लिया आपने, उसी एक लोटे गंगाजल में आपको 108 चावल के दाने डालने हैं। ध्यान रखिएगा चावल का दाना टूटा फूटा ना हो। अब आप भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइए। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाने के बाद शिवलिंग पर अपना मुंह उत्तर की तरफ कीजिए, क्योंकि जो शिवलिंग का उत्तर की दिशा होती है वहां पर भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी का वास होता है। शिवलिंग पर उत्तर की तरफ करके ये एक लौटे जल से शिवलिंग का अभिषेक आपको करना है। आप भगवान भोलेनाथ की प्रतिमा के सामने जाइए। भगवान भोलेनाथ की प्रतिमा के सामने जाने के बाद आपको 108 बार भगवान भोलेनाथ का बीज मंत्र बोलना है। बीज मंत्र कहीं पर लिख लीजिए, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। हम फिर से रिपीट कर रहे हैं दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। इस बीज मंत्र का जाप 108 बार कीजिए और अपने घर आ जाए। सिर्फ इतना उपाय आपने अगर 14 अगस्त 2023 के दिन कर लिया तो मान के चलिए इतना उपाय करने भर से न केवल आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा, बल्कि आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नति भी होगी और महादेव जी की कृपा सदैव आपके घर पर बनी रहेंगी। दूसरा उपाय जो हम आपको बताने और दो तो वो एक ऐसा उपाय है जिससे आपकी मनोकामना पूरी हो सकती है। अगर आप चाहते हैं कि एक ही दिन के उपाय से महादेव जी का वो आशीर्वाद आपको मिलेगा जिसकी जो भी आपकी मनोकामना हो वो पूरी हो जाए, तो यह बहुत आसान से उपाय हम आपको बता रहे हैं। आप लोगों को 14 अगस्त 2023 के दिन नहाना धोना है, सफेद कपड़ा पहनना है, आपको 11 की संख्या में बेलपत्र लेना है, आपको लाल चंदन लेना है, भगवान भोलेनाथ के मंत्री चाहिए। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाने के बाद आपको शिवलिंग के पास बैठना है। शिवलिंग के पास जब बैठेंगे तो इस बात का ध्यान रखिएगा आपका मुंह उत्तर की तरफ होना चाहिए। आप शिवलिंग के पास बैठ गए, अब आपको लाल चंदन से बेलपत्र पर लिख देना है। ओवन आपने लिख दिया। पहला बेलपत्र उठाइए और आपको शिवलिंग पर अर्पित करना है। पहला बेलपत्र अर्पित करने के बाद 108 बार ओम नमः शिवाय बोलिए या श्री शिवाय नमस्तुभ्यं बोलिए। फिर 11 बेलपत्र इसी प्रकार से अर्पित करना और हर बेलपत्र अर्पित करना है आपको शिवलिंग पर मूत्र की तरफ करके, और हर बेलपत्र अर्पित करने के बाद आपको भगवान भोलेनाथ के बीज मंत्र का जाप करना 108 बार, क्योंकि 108 अंक जो होता है वो भगवान भोलेनाथ को बहुत प्रिय होता है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने 14 अगस्त 2023 के दिन कर लिया, आपकी कोई मनोकामना होगी वो महादेव जी के आशीर्वाद से जरूर पूरी हो जाएगी। दोस्तों ये प्राचीन काल के समय का बहुत ही ताकतवर उपाय है। जो उपाय अगर अधिक मास की शिवरात्रि के दिन किया जाए तो ये उपाय कभी भी खाली नहीं जाता है। तीसरा उपाय जो आपको हम बताने जा रहे हैं दोस्तों, वो एक ऐसा उपाय है जो अगर आप करते हैं तो मान के चलिए आपकी बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आप लंबे समय से बीमार हैं, आप अपनी बीमारी का इलाज करा करा के थक चुके हैं, लेकिन आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा है, तो ये महा उपाय कीजिए जो आपको हम बता रहे। आपको 14 अगस्त 2023 के दिन 12:42 के बाद नहाना धोना है, सफेद कपड़े पहने हैं, आपको एक लोटा शुद्ध जल लेना है, गंगाजल लेंगे तो और भी अच्छा होगा। एक धतूरे का फूल लेना है, फूल ले लीजिए। भगवान शिवजी के मंदिर जाए। भगवान शिवजी के मंदिर जाने के बाद सबसे पहले शिवलिंग का अभिषेक आपको एक लोटे जल से करना है, फिर धतूरा शिवलिंग पर इसी तरीके से चलाना जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने 14 अगस्त 2023 के दिन 12:42 के बाद कर लिया, जिस बीमारी की वजह से बहुत परेशान हैं, इस बीमारी पर आपके लाखों रुपए खर्च हो चुके हैं, उस बीमारी से आपको निश्चित ही मुक्ति मिल जाएगी, क्योंकि महादेव जी किसी भी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दे उस व्यक्ति का साक्षात्कार लाकर क्योंकि कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। और अगर आप चाहते हैं कि महादेव जी की कृपा सदैव आप पर बनी रहे तो वीडियो लाइक करना मत भूलिए और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव जरूर लिख दीजिएगा। हम मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे हैं और आपकी नौकरी नहीं लग पा रही है, आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं, आप देख रहे हैं आपसे कमजोर व्यक्ति की नौकरी लग गई है, तो आपको क्या करना है, 14 अगस्त 2023 के दिन नहाने धोने के बाद सफेद कपड़े पहनिए, एक लोटा कच्चा दूध ले लीजिए, भगवान शिवजी के मंदिर जाइए। भगवान शिवजी के मंदिर जाने के बाद शिवलिंग पर उत्तर की तरफ करके इसी एक लोटे जल से शिवलिंग का अभिषेक आपको करना है और वहीं पर खड़े खड़े 108 बार श्री शिवाय नम का जाप करना। इतना उपाय अगर आपने सही तरीके से कर लिया तो अवश्य ही आपकी नौकरी लग जाएगी। दोस्तों, एक महा उपाय जिसको करना मत भूलिएगा। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी एक नए और ताजा एपिसोड में। अब तक के लिए नमस्कार।